दोस्तों, क्या आप जानते हैं जिंदगी में बस एक बार नहाती है यहाँ की महिलाएं? वजह जानकर रह जाएंगे दंग। अगर हम एक दो दिन न नहाए तो कितना अजीब सा लगता है। एक दो दिन के बाद हर व्यक्ति नहाना पसंद करते हैं। नहाने से हमारी थकान दूर हो जाती है और शरीर स्वस्थ रहता है। अगर हम कुछ दिनों तक नहीं नहाते हैं तो शरीर से बदबू आने लगती है और हमारी मानसिकता भी थोड़ी अजीब लगने लगती है। लेकिन इस दुनिया में एक ऐसी जगह भी है जहां महिलाओं को जीवन में केवल एक बार नहाने की इजाज़त देती है। दुनिया में कई ऐसी जनजातियां हैं जिनके बहुत ही अनोखी रिवाज है। कुछ ऐसी Africa के उत्तरी नामीबिया के कुनैत प्रांत में रहने वाली himba janjati की महिलाओं के साथ भी है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ महिलाओं को नहाने की इजाज़त नहीं है, फिर भी उन्हें Africa के सबसे खूबसूरत महिला माना जाता है। इन प्रजाति के लोग समझते हैं कि अगर महिलाओं को नहाने की इजाज़त दे दी जाए तो उन्हें सुंदरता खत्म हो जाएगी और फिर उनसे कोई शादी नहीं करेगा। इतना ही नहीं, ये महिलाएं हाथ धोने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करती है। हालांकि इन महिलाओं को खुद को साफ रखने का अपना एक खास तरीका है। ये महिलाएं अपनी त्वचा को धूप से बचाने के लिए खास लोशन का इस्तेमाल करती है। यह लोशन जानवरों के चर्बी और हेमाटाइट के घोल से तैयार होता है। हेमाटाइट की धूल के कारण उनकी त्वचा का रंग लाल हो जाता है। यह खास लोशन उन्हें कीड़ों से काटने से भी बचाती है और इन महिलाओं को रेड मैन के नाम से भी जाना जाता है। ये महिलाएं नहाती नहीं हैं, लेकिन अपनी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए कई काम करती है। ये महिलाएं जड़ी बूटियों और वहाँ की मिट्टियों से खुद को खूबसूरत रखती है। यहाँ की महिलाओं के सबसे बड़ी खास बात यह है कि himba janjati में परिवार का मुखिया पुरुष ही होता है, लेकिन आर्थिक फैसला लेने वाला सिर्फ महिलाओं का ही हक है। दूसरी बात यह है कि यहाँ की महिलाएं सिर्फ अपनी शादी में ही नहाती है। दोस्तों, क्या आप इनसे पहले इन महिलाओं के बारे में जानते थे? कमेंट में ज़रूर बताएं।